जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. तो आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर एट। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। ब्रह्मा और विष्णु तीन अनुपात दो के प्रमाण में लाभ हानि बांटने वाले साझेदार हैं। तारीख इकतीस तीन दो हज़ार सत्रह के दिन की सकल और समायोजन पर से वार्षिक हिसाब हमें तैयार करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले समायोजन पढ़ लेते हैं। समायोजन मशीनरी पर छः परसेंट और फर्नीचर फिक्सचर पर बीस परसेंट की दर से घिसाई गिनिए। देनदार में से 500 डूबत ऋण के अपलिखित करो। ब्रह्मा और विष्णु को क्रमशः पाँच हज़ार और चार हज़ार वार्षिक वेतन देना है। 500 कमीशन के मिलना बाकी है। वेतन के तीन हज़ार चुकाना बाकी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ लाभ हानि खाता बनाना है, उसके बाद लाभ हानि वितरण खाता बनाना है, उसके बाद साझेदारों का पूंजी खाता बनाना है और फिर आर्थिक चिट्ठा हमें तैयार करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो एक चैप्टर का लाभ हानि वितरण खाता और साझेदारों का पूंजी खाता विषय हमें डिटेल में सीखा था, जिसमें उपयोग हम अब करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। प्रश्न हमने रीड कर लिया। यहाँ पे सकल तलपट दिया हुआ है और सकल तलपट हमेशा कब बनता है? जब साल पूरा हो जाता है। इसलिए हमारा वर्ष पूरा इकतीस तीन दो हज़ार सत्रह को होता है। It means start कब हुआ होगा? एक चार सोलह को। उधार बाकियों सभी हम पढ़ लेते हैं। और भाड़ा पट्टे का मकान, इसका मतलब भाड़ा पट्टा। सबसे पहले दिया है आहरण ब्रह्मा विष्णु, दोनों का पाँच पाँच हज़ार है। फिर भाड़ा पट्टे का मकान, इसका मतलब है भाड़ा पट्टा मतलब कोई भी मिलकत अमुक कुछ समय के लिए हमें यूज़ करने के लिए मिले, ऐसी संपत्ति मिले नहीं। जो यहाँ पर मकान लिया है भाड़ा पट्टे के ऊपर एक चार सोलह से दस साल के लिए, तो दस साल के लिए हमें मकान यूज़ कर सकते हैं। दस साल पूरा होगा तो हमें ये मकान उसके मालिक को वापस देना होगा, हमें मालिकी उसकी नहीं मिलेगी। इसे कहते हैं भाड़ा पट्टे का मकान। उसके बाद मशीनरी ऑफिस की सभी जमा बाकी, ब्रह्मा की लोन पचास हज़ार। और याद रखना जो ब्रह्मा पेढ़ी को साझेदार है, तो जब भी कोई साझेदार पेढ़ी को लोन देता है तो लोन पर ब्याज की काउंटिंग करनी होती है, ये वस्तु कभी भी नहीं भूलना। तो एडजस्टमेंट में शायद ना दिया हो तो हमें याद रखना है कि लोन पर ब्याज की काउंटिंग करनी होगी। और फर्स्ट चैप्टर में सीखा था जो लोन पर ब्याज के बारे में कोई कुछ ना कहा हो तो छः परसेंट एक सात सोलह का ब्रह्मा का पचास हज़ार की लोन दी है। तो आगे सभी एंट्री रीड करेंगे। अब जो हमें क्या बनाना है, सबसे पहले लाभ हानि खाता, इसमें व्यापार खाता नहीं बनाना है तो व्यापार खाते में कोई जवाब सत्तानवे हज़ार दो सौ पचास जमा साइड हम लिख देंगे। इसका मतलब ये है कच्चा नफ़ा। तो जो उधार साइड लिखे हो, हुआ तो हानि होती, ओके। तो हमें अब सीधा नफ़ा नुकसान खाते से शुरुआत करनी है। तो सबसे पहले एडजस्टमेंट हमने रीड कर ली है और नोट डाउन कर लेते हैं कौन सा अकाउंट ऊपर कौन सी समायोजन की असर आएगी। नंबर एक, मशीनरी पर छः परसेंट और फर्नीचर फिक्सचर पर बीस परसेंट के हिसाब से हमें घिसाई काउंटिंग करनी है। तो मशीनरी की बाजू में एक लिख देंगे और फर्नीचर फिक्सर की बाजू में एक। दो, एडजस्टमेंट देवादारों में से पाँच सौ पाँच सौ डूबत ऋण के अपलिखित करो। तो देनदार तो देनदार की बाजू में दो लिख देंगे और घाल खाद की और डूबत ऋण की बाजू में भी दो लिख देंगे। तीसरा है ब्रह्मा और विष्णु को पाँच हज़ार और चार हज़ार वार्षिक पगार देना है, मतलब वेतन देना है। तो दोनों भागीदार हैं, पेढ़ी दोनों को पगार वेतन देती है, ये वेतन भागीदार की पगार है, वेतन है। चौथा एडजस्टमेंट, पाँच सौ कमीशन के मिलना बाकी है, कमीशन की बाजू में चार। और पांचवा है वेतन के तीन हज़ार चुकाना बाकी है, तो वेतन की बाजू में पाँच। तो सभी समायोजन नोट डाउन हो गए। तो अब हमें व्यापार खाता नहीं बनाना है, सीधा हमें बनाना है लाभ हानि वितरण खाता। तो तो लाभ हानि वितरण खाता 18 से 20 लाइन का, उसके बाद लाभ हानि वितरण खाता, उसके बाद लाभ हानि वितरण खाता 8 से 10 लाइन, साझेदारों का पूंजी खाता 8 लाइन और जो आर्थिक चिट्ठा है वो 15 से 17 लाइन। तो स्टार्ट करते हैं। सभी उधार बाकी में से पढ़ते जाएंगे और जो जिसकी एंट्री जहाँ होगी वहाँ हम करते जाएंगे। तो सबसे पहले आहरण, आहरण पहले पूंजी लिख लेते हैं। तो पूंजी खाते में ब्रह्मा, पूंजी खाते में जाएंगे, ये लाभ हानि है।
साझेदारों का पूंजी खाता ब्रह्मा एक चार सोलह, ब्रह्मा पचपन हज़ार और विष्णु पैंतालीस हज़ार। ओके, पूंजी हमेशा प्लस होती है तो एक चार सोलह को शेष आगे लाए, ब्रह्मा की पूंजी पचपन हज़ार और विष्णु की पूंजी पैंतालीस हज़ार। उसके बाद लिखना है आहरण। तो आहरण कहाँ लिखते हैं? पूंजी खाते में उधार साइड। आहरण के लिए कोई तारीख नहीं दी है तो तारीख नहीं लिखेंगे। दोनों भागीदार ने आहरण किया है पाँच हज़ार और पाँच हज़ार, कोई तारीख नहीं दी इसलिए हम एक चार सोलह ही लिख देंगे। ओके, अब उधार बाकी पढ़ते जाएंगे तो एंट्री करते जाएंगे। सबसे पहले है भाड़ा पट्टे का मकान साठ हज़ार, एक चार सोलह से दस साल के लिए लिया है तो जितने वर्ष के लिया हो मकान उतने वर्ष से भाग कर देंगे तो साठ हज़ार भाग दस, तो एक वर्ष का होगा छः हज़ार। तो एक चार सोलह से इकतीस तीन सत्रह तक का मकान यूज़ करने के लिए हमें छः हज़ार रुपये की एंट्री करनी होगी। मकान हमारे लिए संपत्ति है इसलिए आर्थिक चिट्ठा में, आर्थिक चिट्ठा में संपत्ति लेना साइड, भाड़ा पट्टे का मकान अपलिखित यानी कि इसमें से माइनस करेंगे, साठ हज़ार में से छः हज़ार माइनस करेंगे तो चौवन हज़ार। ओके, सभी समायोजन की दो असर होती है, इसकी सेकंड इफेक्ट आएगी लाभ हानि खाते में उधार साइड, उधार साइड दिया बट्टा ये रहा, भाड़ा पट्टे का मकान छः हज़ार। ओके, अपलिखित था। हम्म, उसके बाद नेक्स्ट मशीनरी ऑफिस की पचास हज़ार रुपये, जिसके ऊपर पहला समायोजन है मशीनरी पर छः परसेंट घिसाई। मशीनरी हमारे लिए संपत्ति है तो मशीनरी में समायोजन है तो इसलिए अंदर लिखेंगे, कहाँ लिखेंगे? आर्थिक चिट्ठा में मशीनरी, इस पे समायोजन है इसलिए पहले अंदर लिखेंगे मशीनरी पचास हज़ार माइनस इसमें घिसाई, घिसाई कितनी है मशीनरी पर? छः परसेंट, तो पचास हज़ार का छः परसेंट हो गया तीन हज़ार, तो पचास हज़ार में से तीन हज़ार माइनस तो फोर्टी सेवन थाउजेंड बाहर लिखेंगे। ओके, इसकी सेकंड इफेक्ट लाभ हानि खाते में, लाभ हानि खाते में घिसाई मशीनरी तीन हज़ार, ओके, जो नुकसान है, क्योंकि ये लाभ हानि खाता है तो हानि हमेशा इस तरफ लिखी जाएगी, मशीनरी पर तीन हज़ार, ओके। उधार साइड, लाभ हानि खाते में उधार साइड क्योंकि खर्च है, पर ये एंट्री बाद में करेंगे क्योंकि अभी एक घिसाई है फर्नीचर के ऊपर, तो फर्नीचर का जो घिसाई है वो आ जाएगी, इसलिए दोनों की साथ में एंट्री कर सकते हैं। लाभ हानि खाते में आएगी। और याद रखना जो तीन सौ पचास, तीन सौ पचास इसमें बट्टा दिया है, तीन सौ पचास दिया बट्टा, तीन सौ पचास है हमारे पास दिया बट्टा, ये है हमारा लाभ हानि खाते में, लाभ हानि खाते में पीछे लिखा हुआ है, दो पेज बनाए हैं ना इसके, दिया बट्टा तीन सौ पचास, देखो ये रहा दिया बट्टा तीन सौ पचास, ये हमारे लिए खर्च है और खर्च हमेशा लाभ हानि खाते में उधार साइड आएगा। न बट्टा नफ़ा नुकसान खाते में उधार साइड तीन सौ पचास। उसके बाद देवादार चालीस हज़ार, देवादार की वो हमारे लिए ग्राहक हैं जिससे हम उधार माल बेचते हैं और हमें उससे रुपए लेने हैं, तो देनदार हमारी मिलकत होती है, रुपए चालीस हज़ार है, जिसके ऊपर दूसरा समायोजन है कि देनदार में से पाँच सौ डूबत ऋण के अपलिखित करो, ठीक है। तो मिलकत सहित देवादारों में से, देनदारों में से चालीस हज़ार, देवादार चालीस हज़ार, इसकी एंट्री होगी आर्थिक चिट्ठे में देनदार, देनदार चालीस हज़ार और इसमें से माइनस डूबत ऋण समायोजन से पाँच सौ, तो पाँच सौ माइनस करेंगे उनतालीस हज़ार पाँच सौ यहाँ पर लिखा जाएगा। उसके बाद अब अपने ग्राहक, ग्राहकों पर से हम मांगते हैं उनतालीस हज़ार पाँच सौ और पाँच सौ की जो डूबत ऋण है वो उसकी सेकंड इफेक्ट लाभ हानि खाते में उधार साइड, लाभ हानि खाते में उधार साइड पाँच सौ, ये रहा देखो, है ना, प्लस डूबत ऋण समायोजन पाँच सौ रुपये, डूबत ऋण समायोजन पाँच सौ प्लस उसमें इसका पूरा स्टेप होता है डूबत ऋण अनामत समायोजन माइनस डूबत ऋण अनामत सकल तलपट, और सबसे पहले होता है डूबत ऋण सकल तलपट। ये पूरा इसका स्टेप है, ये आपको लर्न करना होगा, ओके।
चलो अब डूबत ऋण में सकल तल सकल तलपट की दी है बारह सौ, डूबत ऋण समायोजन की है पाँच सौ, टोटल हो गए हमारे सत्रह सौ, टोटल सत्रह सौ। और डूबत ऋण अनामत सकल तलपट की जो एंट्री हो तो माइनस कर देते हैं, उसके बाद देखो माइनस कर देते हैं डूबत ऋण अनामत सकल तलपट, लेकिन यहाँ पे नहीं दी गई तो सीधा हमारा सत्रह सौ आंसर। ओके, उसके बाद जावक माल गाड़ा भाड़ू बारह सौ कहाँ आएगा, बिजनेस का खर्च है तो नफ़ा नुकसान खाता में उधार साइड, लाभ हानि खाते में उधार साइड, जावक माल गाड़ी किराया बारह सौ रुपये। ओके, नेक्स्ट फर्नीचर फिक्सर पाँच हज़ार जिसके ऊपर बीस परसेंट घिसाई काउंट करनी है। फर्नीचर हमारे लिए क्या है, मिलकत है, तो आर्थिक चिट्ठे में, आर्थिक चिट्ठे में संपत्ति लेना साइड क्या है, फर्नीचर पाँच हज़ार का और उसके ऊपर बीस परसेंट घिसाई काउंट करनी है, तो पाँच हज़ार का बीस परसेंट हो गया एक हज़ार और फर्नीचर की वैल्यू अब चार हज़ार हो गई। ठीक है, घसारा की, घिसाई की सेकंड इफेक्ट, घिसाई बिजनेस का खर्च है इसलिए लाभ हानि खाते में उधार साइड, लाभ हानि खाते में उधार साइड। ये देखो फर्नीचर फिक्सर एक हज़ार और मशीनरी की घिसाई थी तीन हज़ार, तो दोनों घिसाई हो गई हमारी तीन और एक छः और तीन नौ और एक दस। ओके, ये हमारी घिसाई भाड़ा पट्टे के मकान पर छः हज़ार थी, मशीनरी की तीन हज़ार और फर्नीचर फिक्सर की एक हज़ार, तो ये हो गए टोटल दस हज़ार। ओके, अब वेतन सात हज़ार पाँच सौ जिसके ऊपर पांचवा समायोजन है, वेतन तीन हज़ार चुकाना बाकी है, वेतन बिजनेस का खर्च है तो लाभ हानि में उधार साइड, वेतन, वेतन सात हज़ार पाँच सौ प्लस पांचवा जो समायोजन है कि तीन हज़ार, टोटल हो गया दस हज़ार पाँच सौ और इसकी सेकंड इफेक्ट कोई भी खर्च चुकाना बाकी हो तो आर्थिक चिट्ठे में, आर्थिक चिट्ठे में पूंजी दायित्व साइड इसकी एंट्री करेंगे, तो पूंजी दायित्व में पूंजी खाता और यहाँ पर हमारी चुकाना शेष वेतन, देखो ये रहा तीन हज़ार है ना, चुकाना शेष वेतन तीन हज़ार।
उसके बाद लेनी हुंडी बीस हज़ार, वो कहाँ आएगी? एक वस्तु याद रखना कि सकल तलपट में उधार बाकी में जो भी कोई एंट्री होगी तो व्यापार खाते में अथवा लाभ हानि खाते में उधार साइड आएगी, क्योंकि कि ये सभी खर्च हैं या जो ये खर्च नहीं हुए तो आर्थिक चिट्ठे में संपत्ति लेना साइड उसकी एंट्री होगी। ओके, तो लेनी हुंडी बीस हज़ार, व्यापार खर्च लेनी हुंडी बीस हज़ार। ओके, संपत्ति लेना साइड पाँच हज़ार नौ सौ लाभ हानि वितरण में उधार साइड, लाभ हानि में उधार साइड पाँच हज़ार नौ सौ व्यापार खर्च, ये रहा व्यापार खर्च लाभ हानि खाते में उधार साइड। ओके, फिर है रोकड़ शेष छः हज़ार, रोकड़ शेष नगद शेष, नगद शेष छः हज़ार जिसकी एंट्री संपत्ति लेना साइड होगी आर्थिक चिट्ठे में, क्योंकि ये हमारी संपत्ति है। ओके, उसके बाद अंतिम स्टॉक सेवेंटी थ्री थाउजेंड जिसकी एंट्री आर्थिक चिट्ठे में होगी संपत्ति लेना साइड। तो अभी उधार बाकी सभी कंप्लीट हो गई। अब जमा बाकी पूंजी खाते में लिख लेते हैं। लिखा है ब्रह्मा की लोन पचास हज़ार, तो ब्रह्मा भागीदार है, उसने लोन दिया है इसलिए लोन पर ब्याज काउंट करना है। पहले लोन लिखेंगे पचास हज़ार, लोन कहाँ आएगा? आर्थिक चिट्ठे में पूंजी दायित्व साइड, ब्रह्मा की लोन, ब्रह्मा की लोन पचास हज़ार, ब्रह्मा की लोन पचास, ये रही देखो ब्रह्मा की लोन पचास हज़ार। लोन कहाँ आती है? आर्थिक चिट्ठे में पूंजी दायित्व साइड। ओके, ब्रह्मा की लोन पचास हज़ार। अब उसके ऊपर ब्याज की काउंटिंग करनी होगी, पचास हज़ार का छः परसेंट तीन हज़ार। लोन कब दी है ब्रह्मा ने? एक एक सोलह, नहीं सॉरी एक सात सोलह, तो एक सात सोलह को लोन दी है, तो सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो तीन, नौ महीने का ब्याज हमें काउंटिंग करना होगा। तो कैसे करेंगे? देखो ऐसे करेंगे, पचास हज़ार की लोन दी है छः परसेंट के हिसाब से और नौ महीने का फाइंड करना है, तो नौ बटे बारह, जितने महीने का करना हो नौ का करना है तो नौ बटे बारह, चार का करना हो तो चार बटे बारह, पाँच का करना हो तो पाँच बटे बारह, इस तरह से इसका आंसर आएगा दो हज़ार दो सौ पचास। ब्रह्मा की लोन पर ब्याज दो हज़ार दो सौ पचास। इस तरह से इंटरेस्ट की काउंटिंग करते हैं। ओके, तो लोन का ब्याज होगा। अब ये चुकाना बाकी है, कौन चुकाएगा? पेढ़ी चुकाएगी, तो पेढ़ी के लिए खर्च है, तो लाभ हानि में, लाभ हानि वितरण में उधार साइड, ब्रह्मा की लोन पर ब्याज दो हज़ार दो सौ पचास। ओके, और इसकी सेकंड इफेक्ट आर्थिक चिट्ठे में पूंजी देना साइड, पूंजी दायित्व साइड, ब्रह्मा की लोन पर ब्याज दो हज़ार दो सौ पचास। ओके, अब मिला बट्टा चार सौ इनकम है, तो लाभ हानि वितरण में, लाभ हानि सॉरी लाभ हानि खाते में प्राप्त बट्टा चार सौ, प्राप्त बट्टा चार सौ लाभ हानि खाते में जमा साइड। पेढ़ी की इनकम है तो चार सौ रुपये जमा साइड लिखे जाएंगे। ओके, उसके बाद लेनदार पच्चीस हजार आर्थिक चिट्ठे में, आर्थिक चिट्ठे में पूंजी दायित्व साइड लेनदार, लेनदार पच्चीस हजार। ओके, कमीशन पच्चीस सौ इनकम है तो लाभ हानि खाते में कमीशन पच्चीस सौ। ओके, जमा साइड, इसके ऊपर समायोजन है, इसके ऊपर अंदर लिखना होगा अभी। चौथा समायोजन है पाँच सौ कमीशन बाकी है मिलना, तो प्लस कर देंगे, मिलना बाकी पाँच सौ तीन हज़ार। ओके, इसकी सेकंड इफेक्ट, कोई भी इनकम मिलने की बाकी हो तो आर्थिक चिट्ठे में, आर्थिक चिट्ठे में संपत्ति लेना साइड, ये देखो पाँच सौ मिलना शेष कमीशन, कोई भी खर्च मिलना बाकी हो तो आर्थिक चिट्ठे में संपत्ति लेना साइड उसकी एंट्री करते हैं। ओके, उसके बाद देनी हुंडी पाँच हज़ार, पाँच हज़ार यहाँ आर्थिक चिट्ठे में पूंजी दायित्व साइड देनी हुंडी पाँच हज़ार। और लास्ट है व्यापार खाते में सत्तानवे हज़ार दो सौ पचास, जो हमारा क्या था, नफ़ा, कच्चा नफ़ा था, कितना था, बानवे हज़ार, बानवे हज़ार दो सौ पचास हमारा सकल लाभ था। क्या था हमारा सकल लाभ? व्यापार खाते में सत्तानवे हज़ार दो सौ पचास जो कि हमारा सकल लाभ है, जिसको हमें कहाँ लिखेंगे, लाभ हानि में जमा साइड।
लाभ हानि में जमा साइड सकल लाभ सत्तानवे हज़ार दो सौ पचास। अब तीसरा समायोजन की दो इफेक्ट बाकी है। ब्रह्मा और विष्णु ने पाँच हज़ार और चार हज़ार वार्षिक वेतन देना है। पेढ़ी साझेदार को देगी तो लाभ हानि वितरण खाते में, लाभ हानि वितरण खाते में वेतन ब्रह्मा पाँच हज़ार और विष्णु चार हज़ार, तो ये हो गया नौ हज़ार। ओके, उधार साइड पेढ़ी का खर्च है तो टोटल हो गया नौ हज़ार और इसकी सेकंड इफेक्ट साझेदारों के पूंजी खाते में होगी, साझेदारों के पूंजी खातों में। वेतन ब्रह्मा पाँच हज़ार, यहाँ जमा साइड लिखना है, जमा और ये उधार। साझेदारों को जब भी कुछ मिले तो उनकी पूंजी खाते में जमा होगा, तो उन्हें वेतन मिला है ब्रह्मा को पाँच हज़ार और विष्णु को चार हज़ार। ओके, तो इसलिए उनके पूंजी खाते में जमा होगा। अब हम अकाउंट क्लोज करेंगे तो सबसे पहले लाभ हानि खाते से शुरुआत करेंगे। लाभ हानि खाते से शुरुआत करेंगे। जमा साइड का टोटल, जमा साइड का टोटल ही नहीं किया मैंने, जमा साइड का टोटल किया है अगले पेज पर, क्योंकि दो पेज पे बनाया है ना। जमा साइड का टोटल है एक लाख छः सौ पचास। ओके, टोटल जमा साइड का दोनों साइड लिखेंगे सेम अमाउंट और एक लाख छः सौ पचास में से उधार साइड माइनस कर देंगे तो आंसर आएगा अड़सठ हज़ार सात सौ पचास, जो है हमारा शुद्ध लाभ। ओके, अब इसको हम ट्रांसफ़र करेंगे लाभ हानि वितरण खाते में। लाभ हानि वितरण खाता जमा साइड, ये जमा साइड अड़सठ हज़ार सात सौ पचास शुद्ध लाभ हमें ले जाएंगे नफ़ा नुकसान, सॉरी लाभ हानि वितरण खाते में जमा साइड, दोनों साइड लिखेंगे, दोनों साइड अड़सठ हज़ार सात सौ पचास और इसमें से माइनस करेंगे नौ हज़ार तो आएगा उनचास उनसठ हज़ार सात सौ पचास, सॉरी उनसठ हज़ार सात सौ पचास। ये हमें मिला वितरण पात्र नफ़ा। अब इसको दोनों भागीदार के बीच हमें वितरण करना है ब्रह्मा और विष्णु तीन अनुपात दो के प्रमाण में। तीन अनुपात दो के प्रमाण में इसको वितरित करना है। तो कैसे करेंगे? देखो ऐसे, उनसठ हज़ार सात सौ पचास, तीन तीन और दो, पाँच, ओके। और यहाँ पर उनसठ हज़ार सात सौ पचास गुणा दो है तो दो बटे पाँच, ओके। इसका आंसर आएगा पैंतीस हज़ार आठ सौ पचास और इसका आंसर आएगा तेईस हज़ार नौ सौ। ये मिले ब्रह्मा को और ये मिले विष्णु को, ओके। तो इन दोनों का टोटल हो गया उनसठ हज़ार सात सौ पचास। और जो इन्हें फ़ायदा मिला मतलब कि लाभ मिला, वो पूंजी खाते में जमा साइड लिखेंगे। ये पूंजी खाता, इसमें जमा साइड लिखेंगे। वितरण पात्र लाभ, साझेदारों को जब भी कुछ मिलेगा तो पूंजी खाते में जमा साइड लिखेंगे। इकतीस तीन सत्रह वितरण पात्र लाभ, ब्रह्मा को पैंतीस हज़ार आठ सौ पचास और विष्णु को तेईस हज़ार नौ सौ, ओके। अब पूंजी खाते में क्लोज करेंगे तो प्लस साइड ज़्यादा है, प्लस साइड ज़्यादा है। विष्णु का पैंतालीस प्लस फोर प्लस तेईस हज़ार नौ सौ बहत्तर हज़ार नौ सौ, दोनों साइड लिखेंगे बहत्तर हज़ार नौ सौ, तो इसमें से पाँच हज़ार माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा दोनों भागीदारों की अंतिम पूंजी। इकतीस तीन सत्रह बाकी आगे ले गए मिला, और ये बाकी आगे ले गए कहाँ शिफ्ट करेंगे हम? आर्थिक आर्थिक चिट्ठा में। पूंजी देना, पूंजी दायित्व साइड नब्बे हज़ार आठ सौ पचास ब्रह्मा का, एक मिनट, ब्रह्मा का पचानवे हज़ार आठ सौ पचास, नहीं सॉरी नब्बे हज़ार आठ सौ पचास और विष्णु का sixty seven nine hundred, okay. Brahma नब्बे हज़ार आठ सौ पचास, Vishnu sixty seven nine hundred. ये मैं कैसे मिला? विष्णु का टोटल किया तो बहत्तर हज़ार नौ सौ, इसमें से माइनस किया हमने पाँच हज़ार तो आया सिक्सटी सेवन नाइन हंड्रेड, जो शेष आगे ले गए। उसके बाद ब्रह्मा का टोटल किया पचानवे हज़ार आठ सौ पचास, तो यहाँ भी पचानवे हज़ार आठ सौ पचास, पचानवे हज़ार आठ सौ पचास में से पाँच हज़ार को माइनस किया तो आया नब्बे हज़ार आठ सौ पचास, दो हम शेष आगे ले गए। अब इसे ले जाएंगे आर्थिक चिट्ठे में जमा, सॉरी उधार साइड, उधार और ये जमा।
अच्छा, अब टोटल हो गया पूंजी खाता ब्रह्मा का नब्बे हज़ार आठ सौ पचास, विष्णु का सिक्सटी सेवन नाइन हंड्रेड, दोनों का टोटल एक लाख अट्ठावन हज़ार सात सौ पचास। अब टोटल करेंगे तो टोटल दोनों जगह दो लाख चवालीस हज़ार आना चाहिए, तो यहाँ भी दो लाख चवालीस हज़ार। इसका मतलब हमारा सम हुआ कंप्लीट। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।